आप देख रहे हैं दखल न्यूज देश भर में उमाप और लास्ट के पर्व खोली की धूम राश्ट्पती और प्रथानमस्ती ने दी शुटकाम दाए अमेरिका की जेताब भारत पारा दंग भी हम्ना हुआ तो पाकिस्तान की पुसीबाद देवर्दन सिंग की पहल शेहरों को बनाएंगे फुल्म जबलपुर में दिन दहला देने वाली खटना ठाइसाथ की बजिए तो रट्ठाश्य और सल्मान खान बने कायक फिर में दोटकुकी ने काया गाना नमस्कार मैं हूँ शेफालिया आप देख रहे हैं दखल न्यूज अब खबरे विक्ताइब देश भर में रंगों का त्योहार खोली का उलाद है हर तरफ रंग और मस्ती नजर आ रही हैं हर इलाके में लोग अपने अपने अंदास में खोली मेना रही इस शिव मौके पर देश से राश्ड़्रुपति रामनाथ कोईद ने शिब कामना देते हुए कहा होली के शुब अफसर पर भारत और विदेश में रह रहे हैं सभी देश वाकियों को बधाई वंशुब कामना है रंगों का त्योहार होली बसंत और समाज में सोहार्ड का उत्सव होता है कामना है कि यह उत्सव सभी के जीवन में शांती, सुख और सम्रत्वी लाने वाला हूँ वहीं प्रधान मंत्री नरिन मुदी ने कहा होली के पावन परवसी सभी देश वातियों को धेर शुख कामना है हरश्वर उलाग का यह त्योहार हमारी एक्ता और सद्भावना के रंग को प्रगान करे कॉंग्रेस अद्यक्ष राहुल गान्थी ने कहा आपको और आपके परिवार को हुली के पावन अफसर पर मेरी और मेरे समस्पिक कॉंग्रेस दिन की ऊर्थे हर दिक शुख काम है हुली का यह त्योहार आपके जीवन को खुशियों के रंग से सराबोर कर दे मेरी इश्वर से यही कामना है बॉलिवुड स्टार अमिताब बच्चर ने हुली की बधाय देते हुए ट्विट किया है हुली का त्योहार है रंग भरी खुशियों की पौच्छार है दिल घर भरे आपका संपन रूपो सब का प्रातना जो दिल में ढले ध्यान उन सब को भी मिले प्राणों की आहुती दे जन देश प्रती जो सब होशियाद वोपाल के पूर्व मुखमंत्री बाबुलाल गौर होली की मस्ती में नज़र आया वहीं शिवरा सिंग के निवास पर होली नहीं मनाई दे मुखमंत्री रहती शिवरा सिंग जंकर होली की रंगों का त्योहार होली भोपाल में बड़े धुमधाम से मनाया जा रहा है हर जगहां लोग होली के रंग में सराबोर नज़र आये हाला कि पूर्वे मुख्यमंत्री शिवरासिंग चौहान के घर जहां हर वर्ष होली के दिन बड़ी धीर्ट और उल्लास के साथ होली मनाई जाती थी वही इस वर्ष प्योहार में सन्नाटा पत्रा रहा शेवरा सिंग चोहान ने इस वर्ष पुल्वामा के हमले में शहीद हुए जवानों और गोवा के मुख्यमंत्री मनोहर पारिकर के निधन के चलते होली ना मनाने का फैसला किया है। वहीं पूर्वय मुख्यमंत्री बाबुलाल गौर होली की मस्ती में नजर आए और होली से राम मंदिर तक हर मसले पड़ चलते हैं। इसका बहुत अलग अलग एक पुरानक बहत है। लेकि आनद कते हुआ रहे। इसमें एक दूसरे की रंजिश्क गले मिलके दूर हो जाती है। का अध्या में राम मंदर के दोनों पुरुदी पर महांत और मौल्वी अध्या में उन्हें एक दूसरे को होली मिलने के और उन्होंने खुब रंग गुलाल पहलागा। कि जी तो अला तियोवार है। और इस मौके पे मैं सभी रूपो बहुत शुक्तामना देता हूं। और फसल आती है और उसे खुषियां की लहर आती है। खुषियों का यह तयोवार है। और वैसे भी मदर्वदेश में तिरंगे का तिरंगे का तिरंगा है। 15 साल के बाद कॉंग्रेस की सरकार कमर्लाजी की नेतर बनी है, जो नोंने वचन दिये थे, जिनको पूरा कर रहा हैं, और ये जो लहर चली है, तिरंगे की, तीन करणर की तिरंगे, वो पूरे देश में पहलेगी, और दिल्ली में भी कॉंग्रेस सरकार बनेगी, राउल पूर्व मुख्यमंत्री बाबुलाल गौर ने देश वासियों और प्रदेश वासियों गौर ने कहा होली खुशियों का त्योहार है कि अच्छी खबर भी है कि आयोध्या मसले को हल करने के लिए दोनों पक्षकार आपस में बैट कर आयोध्या मामला हल करने में लगे हैं जैनसंपर्क मंत्री पीसी शर्मा ने भी होली के अफसर पर देश वासियों को शुब कामना आतंगवाद के मसले पर अमेरिका ने पाकिस्तान को सक्षितावनी देते हुए कहा है अगर भारत पर आगे कोई आतंगी हमला होता है तो यह उसके लिए बड़ी मुशिवत बता है पाकिस्तान को आगहा करते हुए अमेरिका ने पाकिस्तान को कड़ा संदेश देते हुए कहा कि खास तोर पर जैसे महमद और लश्करे थैबा जैसे आतंगी संगधनों के खिलाफ पाकिस्तान को फुक्ता एक्षन देना होता है वाशिंग्टन में वाइट हाउस के एक वरिश अधिकारी ने बताया कि पाकिस्तान को आतंगी संगधनों के खिलाफ बड़ी कारवाई करने की जरूरत है भारत पाकिस्तान छेत्र में किसी प्रकार का तनाव पैदा ना हो इसके लिए जरूरी है कि पाकिस्तान खासकर जैशे मुहमद और लशकर टयबा के खिलाब सक्त कदम उठाए अमेरिका ने कहा कि अगर हाला बिगड़ते हैं तो दोनों देशों के लिए खतरनाक होगा अगर भारत पर आगे कोई आतंग की हमला होता है तो यह पाकिस्तान के लिए बड़ी मुसीवत बन सकता है आप देख रहे हैं तखल नियूड मैं कोस्ट कार्ड नहीं पर समंदर पर होने वाली हर हरकत पर मेरी नजर है I'm not a sniper पर देश के दुश्मनों को बेज़िजग शूट कर सकती हूँ मैं कोई पुलिस या आर्मी आफिसर नहीं पर अगर मुझे किसी पर शक आए तो उसकी पूछताज मैं अच्छी दरह से कर सकता हूँ ये कोई चेक पोस्ट नहीं पर यहां से हर गलत काम करने वालों को रोक सकता हूँ मैं कम्प्यूटर से गुश्पैट करने वाले आतंक वागियों को अपने हाथों से रोक सकता हूँ कोई भी जिम्मेदारी निभाने के लिए हमें किसी वर्दी, ओहदे या तजुर्वे की जरुरत नहीं जहां हो वहीं से देश की सुरक्षा की जिम्मेदारी निभाएं देश का सच्चा सिपाही बने जैहिन आप देख रहे हैं दखल्यूर्व प्रिक्षिबाद आपका स्वागत है मदविदेश के नगरी विकास एवं आवास मंत्री जैवर्दन सिंग्ने कारियों का लेखा जोखा जन्ता के खामने रहा है उन्होंने कहा कि गरीबों को आवा, शेहरों का विकार और रोजदार उनकी मुख़् प्राथ मिक्ता है नगरी विकास मंत्री जैवर्दन सिंग्ने जन्ता के सामने कॉंग्रिस के वश्चनों को पूरा करने की बात कही शेहर में बविकास के प्रस्तावों पर चर्शा करती है जैवर्दन सिंग्ने कहा कि शेहर को दूल मुख्त करना हमारा लक्ष है जैवर्दन सिंग्ने बताया कि बोपाल का माश्टा प्लान डिल्यू किया गया है जिसको अक्तूबर या नॉवंबर तक लागू किया जाएगा शेहर के विकास में तालवों का ध्यान रखा जाएगा जैवर्दन ने कहा जो जन के साथ साथ जबलपुर घाट को भी वेफसित दिया जाएगा हुए थे कि लगभग सक्तर दिल में ही कॉवर्श पार्टी की सरकार में लगभग 83 वचल प्रोड़ी किये नमबर वान युवास पाविमान योजना कि पूरे देश में पहली बार एक ऐसी योजना लागू की रही है जिसमें शेहरी दिलोजगा गिवाव के लिए हमने नीदी बनाई हैं मैं आप सब से अर्श करना चाता हूँ कि इस दोजना में अब तक लगभग धाई लाग गिवाव पजीवित हैं गोपाल मास्टर प्लाइन हमने अभी से प्लाइन कर ली है इसका पूरा हमने इसको जिया ले लिया है और हमारा ये लख्ष रहेगा कि ऑक्टोबर या नवबर तक गोपाल मास्टर प्लाइन रिलीज किया जाए और इसमें हमने विशेशकर बोपाल पालाग का और जो बोपाल पालाग का कैश्मेंट एरिया है इसमें भी विशेश ध्याद रखकर हमने इसकी पूरी प्लाइन की है जवास वावी माई जोजना को लेकर जयवर्दन ने कहा कि जोजना के तैर धाई लाख लोगों का रिश्टेशन हो चुड़ा है इसमें से 20,000 से ज़्यादा जवाँ में ट्रेनिंग भी चालू कर दिया है इंदर को लेकर जवर्दन ने कहा कि इंदर में अवیद कॉलनी को व्यद करने का प्लान तियार किया जया है इंदर के सफाई में नंबर वन आनेवीवाद पूरे परदेश में इंदर मोडिल को आधार बनाकर सफाई वीफ्सा लाउ की जाएगी जवर्दंद रोजगार के लिए कमंदनाथ परकार की तरहना करते हैं कि जिस तरह चिंदवाडा में इंडस्मेंट और इंडस्ट्री से रों को रोजगार मिला है वैसा ही पूरे प्रदेश में विकास होगा जबलपुर के कोतवाली थाना च्षेतर में धाई साल की मासूम बच्ची से दुराचार का मामला सामने आया है दुराचारी कोई और नहीं मासूम के पडोस में रहने वाला रिष्टे का चाचा इस वहशी दुराचारी को गरफ़तार कर लिया है यह घटना वहशी पन के इंतहा है जहां रिष्टे के चाचा ने एक धाई साल की मासूम के साथ दुराचार किया दोपर में बच्ची अपने घर पर खेल रही थी तबी पडोसी वहशी चाचा मासूम बच्ची को अपने घर पर ले गया और उसके साथ दुराचार किया बच्ची की चीखने की आवाज पर उस्की माप बच्ची के देखने पहुची, तो इस मामले का खुलासा हुआ, वीर्ज बच्ची का अस्पताल में इदाज चल रहा है. इस में घटित करने वाला है, वो उसका चचेरा बाबा है, वीर्ज बच्ची को तदकाल एलगन अस्पताल में भरती कराये गया और पुलिस को सूचना दी गई, जिसके बास पुलिस ने आरोपी विजए चौज़ई को गरफतार कर लिया। आफकारी मंतरी बिजेन सिंग राठोर ने कहा है कि बीजेपी सरकार के आफकारी विजिए सरकारी खजाने को नुटाने वाली थी, उससे सरकार को नुखसान हो रहा था, इसकारा उस आफकारी नीती में बदलाव की जा रहे है। कि जिन्नों का सुभाव ही जुट बोला हो उनके बारे में पहली बात तो तीक का टिपड़ी करने में मजा नहीं है लेकिन आपने पूछा है तो मैं आपको बता रहा हूं जो लोग ये कह रहे हैं उन लोगों के ही कारिकाल की जो नीती है उसी को हमने आगे बढ़ाया है हमने उसमें कोई सुधार नहीं किया नंबर एक नंबर दो सुधार किया है तो केवल इतना कि जो इन्होंने सरकार में ना रहते हुए भी इस साल का भी रिनुवल का नगय ले लिया था कि 15 प्रिटसत के ऊपर पूरे बंद्वर्देश का रिनुवल कर रहा है उसको हमने किया 20 प्रिटसत का मतलब यह है एक बहुत बड़ी रासी मद्वदेश सरकार के खजाने में आती है और उस रासी का उप्यों आम जनता के हितमें किसानों के नौजवानों के बच्चियों के साधी के विकासकारियों के हितमें उस पैसे को खंच किया जाता है आपकारी मंती लाटोर ने कहा कि हमने जो नीती में संशुदन किया है इससे राजस में एक बहुत बड़ी रिकम सरकारी खजाने में आएगी इससे जनता का भला किया जा सकेगा खजराहों में एक खेट से वामन देव की प्राचीन बेशकिम्टी मूर्ती मिलने का मामला सामने आया है लावर्ष मूर्टी में देखी किलेस के मौकर में पर पहुंचका बाहर की पुराता बबाणी खेट माले कामने आससे पत्थर की मूर्थिया पुरानी इसमने कालोती है और कुछ लोग भी पकले गया है साथ उसका मुझ को ठीक्च नहीं मालू है लेकिन कुछ लोगों के नाम है थाने में पत्थर की मूर्तियों की तसक्री करते थे अब क्या है मूर्तियां तो जगे जगे यहां फैली है आप कोई भी जमीन पर उठावा तीला देख लें दस फुट बारा फुट पांच फुट तो हो सकता उसके नीचे ही एक मंदीर हो लेकिन पूरा तत्विवाद बिलकुल इस और ध्यान नहीं दे रहा है जिसके चलते समय स्थानी लोगों बी मानते हैं के फजराओं में मूर्धियां लावर लेकिन सरकार इस और ध्यान नहीं देती इस करार मूर की तथकर इने चुरा लेती हैं लोगसभा चुनाओ के आते ही एक बार पिर सिंधी समाज में राजनीती शुरू हो गई है सिंधी समाज की तरफ से कॉंग्रेस ने तर जगदिश असनानी में खुद अपनी दावेगारी चाता है कि बोपाल लोगसभा से किसी सिंधी विफ्टी को टिकेट दिया जाए संत नगर के जगदिश असनानी ने लोगसभा चुनाओ के लिए खुद को सामने रखा है और कहा कि मरजर कैश्वाइट कई मुद्बों को सुझानी को बेकर उन्होंने पहले भी कोशिश किये और आगे भी इसे जादी रखेंगे सिंधी समय सहीवाइट माराण मीडा समाज मुसल्मान समाज जीतावी वर्ग सभी गरानी में उन्होंने बताया कि पिखले स्वेटी स्वेश्वाइट से गवाः आगे। के दो मुखा देती है तो मैं पार्टी को कभी निराश ने करूँगा समय ब्रेक का है ब्रेक के बार जल्द हाजर होंगे आप देखते रहे हैं तखल्यूज आप देख रहे हैं तखल्यूज मैं कोस्ट कार्ड नहीं पर समंदर पर होने वाली हर हरकत पर मेरी नजर है आम नौट अ स्नाइपर पर देश के दुश्मनों को बेजिजग शूट कर सकती हूँ मैं कोई पुलिस या आर्मी ओफिसर नहीं पर अगर मुझे किसी पर शक आए तो उसकी पूछता आज मैं अच्छी दरसे कर सकता हूँ ये कोई चेक पोस्ट नहीं पर यहां से हर गलत काम करने वालों को रोक सकता हूँ मैं कम्प्यूटर से गुश्पैट करने वाले आतंक वागियों को अपने हाथों से रोक सकता हूँ कोई भी जिम्मेदारी निभाने के लिए हमें किसी वर्दी औहदे या तजुर्वे की जरुरत नहीं जहां हो वहीं से देश की सुरक्षा की जिम्मेदारी निभाएं देश का सच्चा सिपाही बने जैहिन आप देख रहे हैं तखल्यूर्ट के बाद आपका स्वागत है मदवदेश के तक्काली मंत्री लिखी राम कावरे की हट्रा में शामिल महिला नक्सली जम्मना को पुख्यात महिला नक्सली जम्मना को मार गिराया है इस पर आठ लाक का इनाम था जम्मना टांडा दमल एरिया कमेटी की सचिव थी पुलिस को मिली सूझना पर गाता पारा थाने के भावे के जंगल में जब मुद्भेड हुई तो जम्मना ने कारवाइन मशीन गंद से फ मुद्भेड के पास से नक्सली के दैनिक उपियोग की चीजे और नक्सली साहित बरामद हुआ नक्सली जम्मना मद्यप्रदेश के तक कालीन परिवाहन मंत्री लिखी राम कावरे की हत्या में शामिल थी 1998 में नक्सलीों के किरनापुर में घर के बाहर लिखी राम कावरे की हत्या कर दी थी जम्मना 1994 में नकसल संगठन में शामिल हुई और जमना का मदप्रदेश और 36 गड़ की सीमा में आतंग था शिकारियों के फंदे में फसे भालू को बमुश्किल रेस्क्यू कर लिया गया इस भालू को बचाने में वन अमले को पांच घंटे का समय लगा इस सब भालू को बाद में जंगल में छोड़ दिया गया चतारपूर जिले के राजनगर के ग्राम पहाडी 52 में जंगली भालू का रेस्क्यू किया गया चंदरनगर पुलिस को खबर मिली कि एक खेट के पास भालू फंदे से फसा हुआ है आनन्फानन में वन विभाग को यह खबर दी गई पन्ना टाइगर रिजर्वी की स्पेशल रेस्क्यू टीम भालू का रेस्क्यू करने घटना इसकल पर पहुची और चंदरनगर पुरिस्थाना वन अमले की मौजूग्गी में भालू का रेस्क्यू लगभग पांच घंटे चला पहले भालू को विशेशक्य द्वारा गंज से भिहोश किया गया उसके बाद उसे जाली में बांद कर सुरक्षे तरीके से रेस्क्यू टीम ने फिंधरी में बन कर दिया इस भालू को पन्ना नैशनल पार्क में छोड़ दिया गया है और उसे सुरक्षी दस्तल पर छोड़ने के लिए ले जा रहे हैं भालू स्वस्त है को इस तरह के इंजरी नहीं हुए है जब किया गया है इस बारे में खेत मालिक से भी पूश्टाश की जा रही है पन्ना नैशनल पार्क के वफट जोन में आने वाले इस छेतर में पन्ना चाइगर रिजर्व केज से जानवर आ जाते हैं जिसका शिकारी इंदिजार करते हैं ऐसे पंदे जंगली सुरों घ्रणों को फसाने के लिए लगाए जाते हैं यह फंदा इतना मजबूत होता है कि एक बार जानवर इसमें फ़ल जाये तो उसका निकलना मुश्किल ही नहीं नामुम्किन हो जाता है कमलनात सरकार आने के बाद किसानों की मुसीबटे कम होने की बजाए और बढ़ गई हैं किसानों को जब चार महिने से धान की फसल का नुकसान नहीं मिला तो किसानों ने संबंदे दफ्तर में तला बंदी कर दो किसान परेशान है, ना अधिकारी उनकी सुन रहे हैं और ना सरकार, रहटी तहसील के ग्राम बाया के किसान अपने धान के भुकतान के लिए अधिकारियों से लेकर मंत्री तक कोई शिकायत कर चुके हैं, लेकिन उनकी सुनने वाला कोई नहीं है, सोसाइटी बैंक ने विगत भुक्तान नहीं किया गया तो मजबूरन उन्हें आंदोलन करना पड़ेगा करते हैं करमचारी अधिकारी लोग तो पर करवाई हो जाएगी विजय वर्गी बुद्नी से विनांग बेंग को को शिकायत के लिए तो वो किरें कारवाई हो जाएग्सान को बंद करवा देंगे इस बुलेचन में फिल हाल इतना ही आप देखते रहें दखल निउस दखल आपके हद अब आपके साथ हैं होली की मस्ती में जरजर भू पाली नमस्कार वेरन समाचार में आपको वेलगम कर दिया हूं में कुछ अर्जार भो पाली और आज है भाई यह थड़ना ही भाग भाग भी डाल दू हो लिए भाग मैं बता रहे हूं इसका असली कारण क्या है तो गबर सिंग ने पूछा था हो लिकावे तक डर गए लोग तो हो बिमोचन में गया था भी तो पुस्तों के ऊपर ब्यंग लिखे थे किताब की उसमें मेरे उकासिती बना दिया और में यह जा रही था और रास्य मेरे खुछ से मिल गए वो मीटिंग चल ले थी उनकी चुनाओ आ रहे हैं किसको काटना है यह तब किये हो रही जा था मैं प पता इसे दिया थी खाबरे चल ली और यह खबर देख लो कले मेरे पात वह आ गए थी बहुत चायवाली चल लाते हुए क्या करें हम करें सब चोकी दारों के पीछे बड़े सब उनकी दाद हुली के पढ़िए यह दिमाख चेंशन में चल लिया मेरे दोनों बच्ची बेरोजगार गोम रहे हैं रोड़ पर गूम रहे हैं तो मैं हुली के पढ़िए अब बाद राजी ने जा मिल लेली और रहु पर गोम रहे हैं आखा इसमें राफिल ली हुए है और प्रियंका गली बच्ची बपानी तो उनों ने गंगा यात्र शुरू कर दी बजा रहे हैं यह तो सब चल लिया है और उत्तर प्रिदियस में देखो बुआ और बभुआ की उली चल ली है यह ना बुआ कहने तुम य लाखा ही तुम यह कहलोगी बभुआ कहरें यह तुम्हारा इलाखा नहीं बुआ यह बुआ यह बुआ ओ बुआ ऑगी छल ली चल ली हुटि इस पर मोलाम सिंग क्या कहना है ने बेसा लिजत हैं आट प्रकाम नहीं था वो पाइबार शापर हो गया है चार्चा रखो अब यह वह जाए है प्रदेश नी जानता भाव ने करेंगी वह तो प्रदेश में चाहा के बापस नी कि पार्टी चुले मचार के यह तो था चली है दिल्ली में केज्री बाल पिछकारी लेकर होली निकले दिल्ली में पता रहे हैं कोई आजमी नहीं दिखा उनको इतना पॉलुशन है दिल्ली में पूरा दुगा दुगा दिखा कोई आजमी देखी नहीं दिखी नहीं दा अब सिसोधिया चिलना ने सिसोधिया ने मनाकत दिय अपने पिछकरी अपने रंगों आपने डाला आकर बेट के घर में यह तो चल लिया है और उदर मनता बना है थी वह भुट्पवेड़ी के तास घोली खेल लेए उनको गुआ इसके लग रहे हैं अपने घर के बगारवाला को शोड़के दूसरों के तास घोली खेल लेए उन आपने घुबारा भेग जाता है कोई वाल्टी भर-बर के कीचल में कीचे आचा शेटा का तो यह लंगान हो रही है बता रहे हूं और परीशार हो रहे हैं अब मेरे पास कल फोना आया है यह इसके जाहिल नेता है बता हूं यह तो चल ले आए और अपनी अमिस्टा है वो म शेटर है वो इसमें जास करें रहूं है थे फड़ शेटर हो है मिनिस्टर है बताऊ यह क्या कह रहे है पूरे के सेहरों उनक्रशान नीना भीड़ अधन करें में बता रहे हो किमें रहे है दो घ्यरशां को और आपंऑं रहे हो औ हम ल多 ऊजह चैन को लिए को ए समय स्वाओ आप देख रहे हैं तकल नियूज